मैंने क्या बोला do not imagine an elephant with pink shoes you people are imagining it ठीक है मैंने बोला था do not imagine but you will still imagine that particular thing यही same चीज मेरे पास हमारा दिमाग इसी रूप से काम करता है और तुम बोल रहे हो बोना do not get depressed तुम यह नहीं बोलना है you do not need to say do not get depressed you need to say be happy समझ जार there's a very basic difference between the two statements but you need to follow this follow the positive statement not the negative statement अगा मैं जो तुमारा mission है उसको एक paper के उपर लिखो लगाई यह लिखके दिवार के उपर लगाई sticky notes whatever ठीके समझ आ रहे है तो do that thing ताके तुम रोज अपने गोल को देख सको I can do it तुम hard work कर रहे हो वो सही direction में होना चाहिए जो hard work होता है ठीक है that is actually a vector quantity hard work is a vector quantity which has magnitude also it has direction also तो दोनों के directly proportional हो रहा है in this simple example तो में पास direction भी proper होना चाहिए जब direction proper हो गया जब में पास direction proper हो गया तब यही hard work मेरे पास smart work बन जाएगा इसको लिखके रख लो कहीं पे जादा पढ़ने से जादा marks नहीं आएगा कुमारी classes में बहुत सारे बच्चों के जिनमें सिर्फ तीन कंटा पड़ रहे हैं पड़ उनके तुम्हारे से जादा marks आ रहे हैं ऐसा क्यूं हो रहा है because smart work कर रहे हैं समझ आ गया understand में पास 4-4 marks पे 1000-2000 ranks का फर्क आ रहा है समझ रहे हैं एक एक मार्क में मेरे पास 500-500 ranks जारी है तुम्हें इतना successful बनना है कि लोग तुम्हें याद करें तुम लोगों को याद नहीं करोगे समझ आ रहे हैं तो make sure कि तुम इतने successful बन जाओ जो भी तुमारी definition of success की अच्छा researcher बनो अच्छा package लो जो भी तुमारी definition पर्सनल डेफिनेशन आई कें दूए यू कें दूए अभी तक इस बैच में हर बंदा जेए क्लियर कर सकता है समझ रहे है अब्रियमान कें जेही राइट ना चाहिए तुम आवरे जो वाला 6 CGB आया हो 10th में कुछ फरक नहीं पढ रहा हुसे 1010 वालों को च्लेर नहीं होता जेही देर इस नो रिलेशन ब्ट्वीन 10th and 11th प्लिए में पास 11th है दोनों में पास independent है समझ यह दिस इस लास 10 वे इस लास 11 वोट रिइंडिपेंडेंट विद रिस्पेक्ट तु इच अधर समझ यह रहे तो अगर तुम 10 अच्छा कर रहे हो that has no relation with you doing good in class 11 समझ आ रहा है क्लास में मेरे 65% वाले बच्चों ने under 5000 रांक्स लाई थी 5000 और 10 CGPA वाले बच्चों का मेंस तक क्लेर नहीं हुआ सब्सक्राइब से मेरी खुद की क्लास में यह चीज़ तो मैं समझे पड़ेगी 10th has no relation with 11th में झाल